दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, जानेंगे track light किस तरह से लगाते हैं, कहीं पे भी लगाना है तो किन बातों को ध्यान में रखना होता है। बहुत ही सिंपल और आसान होता है कहीं पे भी track light लगाना। अगर आप कभी नहीं लगाए हैं और ये किस तरह से काम करता है और किस तरह से लगता है, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ए टू जेड कंप्लीट पूरा ज़रूर देखिए। तो जैसे कि हमें यहाँ पे लगाना है track light, यहाँ सेलिंग में हमने cable tray लगाया है और यहाँ पे कुछ पेंट हुआ है तो लुक अलग आ गया है, क्योंकि पिछली वीडियो जो हमने अपलोड किया था उस समय पेंट कलर नहीं हुआ था और ये कलर होते जाएगा तो बहुत सारा डिज़ाइन चेंज होते जाएगा। अगर आपको नहीं मालूम है cable tray कैसे लगाएं तो दो वीडियो इससे पहले हमने अपलोड किया है, एक cable tray का और इसके ड्राइंग का। यहाँ पे जो भी काम हो रहा है वो ड्राइंग के द्वारा हो रहा है। यहाँ पे एक हमारा काउंटर है, मेन कैश काउंटर है, लेकिन यहाँ पे काउंटर नहीं है इसलिए हम पहले वायरिंग नहीं कर रहे हैं। ट्रे के अंदर track light लगाएंगे, ट्रैक पट्टी लगा करके। जैसे यहाँ पे हमारा ये ट्रैक पट्टी है, इसके अंदर हमारा track light फिट होता है और इसी के अंदर कनेक्शन होता है। track light में कोई कनेक्शन नहीं होता है, इस पट्टी के थ्रू इसको पावर मिलता है। किस तरह से काम करता है वो भी हम आपको यहाँ पे समझाएंगे। जैसे यहाँ पे हमारा track light है, तो चाहे आपका track light कितना हो, यहाँ पे कुछ पॉइंट आपको समझना ज़रूरी है। जैसे यहाँ पे track light का जो पट्टी होता है एक मीटर का, दो मीटर का लेंथ आता है। बहुत से जगह पे दो मीटर को कटिंग करके बना लिया जाता है, एक एक मीटर का। अगर छोटा ज़रूरत है तो कटिंग किया जा सकता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होता है। यहाँ पे जैसे ये छोटा है एक मीटर का है हमारा, और जो बड़ा है वो हमारा दो मीटर का है। तो छोटा बड़ा साइज आता है ज़रूरत अनुसार। जहाँ पे कम लाइट है छोटा लगता है, ज़्यादा लाइट है तो बड़ा लगता है। जैसे हम यहाँ पे एक मीटर का एक टुकड़ा ले लिए, यहाँ पे कुछ पॉइंट आपको दिखाने के लिए। जैसे ये होल है ना, इसमें स्क्रू ट्रे के अंदर फिटिंग करने के लिए है। जैसे इस साइड देखेंगे तो यहाँ पे है, तो इसमें दो है, अगर बड़ा है तो तीन रहता है, चार भी रहता है। तो स्क्रू के द्वारा बस इसको फिटिंग कर लेना है। यहाँ पे ट्रे है, आपके सेलिंग में भी रहेगा तो सेम बस ग्रिप स्क्रू के द्वारा फिटिंग कर लीजिए। और यहाँ पे ये जो कवर हम खोल रहे हैं स्क्रू, इसी के अंदर दो वायर आता है, एक न्यूट्रल एक फेज, और इसमें हमारा कनेक्शन हो जाता है। बहुत सिंपल है, जिस तरह से किसी भी लाइट का कनेक्शन किया जाता है, और इसी में हमारा track light लगता है। अब चलिए हम यहाँ पे एक track light लेंगे और उसको समझाएंगे। उससे पहले यहाँ पे जो हम स्क्रू लिए हैं उस चीज़ को देख लेंगे। अभी फ़िलहाल इस कवर को कस लेते हैं। कनेक्शन करते समय हम इस कवर को फिर खोलेंगे, वो आगे के वीडियो में हम आपको दिखाएंगे।
ये हो गया हमारा ट्रैक पट्टी। उसके बाद यहाँ पे स्क्रू है, जैसे मशीन स्क्रू लिए हैं, कोई भी आप नट बोल्ट ले सकते हैं, छः में मोटा होना चाहिए और वाशर ज़रूर लीजिएगा क्योंकि जो हमारा ट्रे रहता है उसका होल बड़ा रहता है तो ये नट हमारा निकल जाएगा और इस पट्टी के अंदर जो है होल पतला रहता है तो इस हिसाब से लगाना होता है। तो ये हो गया हमारा ट्रैक पट्टी के हिसाब से और ट्रे के हिसाब से नट बोल्ट और वाशर। उसके बाद ये हमारा track light हो गया। ये मूवेबल होता है, यानी इसको किसी भी साइड हम मोड़ सकते हैं, मूव कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं ज़रूरत अनुसार। जहाँ पे हमें फोकस बनाना है वहाँ पे इससे हम लोग फोकस बना लेते हैं घुमा करके। अब इसमें आपको ये देखना है, हर तरफ तो मुड़ जाएगा, दो इसमें लॉक होते हैं। अब क्या-क्या लॉक होते हैं, जैसे एक ये देख रहे हैं, ये एक हमारा लॉक है जिससे लॉक होता है और एक लॉक होता है कनेक्शन का। जैसे ये लॉक हुआ इस तरह आया ना तो ये लॉक हो जाता है और ये जब अंदर चला जाएगा तो हमारा अनलॉक हो जाएगा। और ये जो है ये हमारा कनेक्शन इससे होता है, कनेक्शन भी हो जाता है साथ में लॉक भी हो जाता है। इसी से पावर मिलता है पट्टी के अंदर जो लगा रहता है बसवार, उसी से। जैसे इसको हम लगा करके आपको दिखा रहे हैं। सबसे पहले इसको बीच में इस तरह से कर लेंगे, नहीं तो ये नहीं इसके अंदर जाएगा पट्टी के अंदर और टूट जाएगा, ज़बरदस्ती करेंगे तो चला गया। उसके बाद यहाँ पे ये आ गया, लॉक हो गया एक ये। अब इसको आगे पीछे आप एडजस्ट कर सकते हैं जहाँ पे भी लगाना चाहते हैं। उसके बाद इसको जब ऑन करेंगे तो इस ट्रैक के अंदर पत्ती के थ्रू कनेक्ट हो गया बसवार लाइन से और इसको पावर मिलेगा। और इसको ज़रूरत अनुसार किसी भी साइड आप मोड़ लेंगे और मोड़ करके जिस एरिया को या पर्टिकुलर किसी चीज़ को आप फोकस बनाना चाहते हैं उस चीज़ को आप फोकस बना सकते हैं और लगा सकते हैं। तो कहीं पे भी आप इसे लगा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे ट्रे लगाए तो ट्रे में ही लगता है, नहीं, दीवार में भी लगता है, सेलिंग में डायरेक्ट ग्रिप स्क्रू के द्वारा भी लगता है। फ़िलहाल हम इसको ट्रे में लगाने वाले हैं, तो ट्रे में तो बिल्कुल सिंपल है कि जहाँ पे हमारा बड़ा है उसके अंदर स्क्रू दो से ज़्यादा है तो वो लगा लेंगे, कहीं पे दो स्क्रू, कहीं पे चार, कहीं पे तीन, जिस तरह से रहेगा उस तरह से स्क्रू को कस लिया जाता है। चलिए हम यहाँ पे कुछ ट्रैक पट्टी को लगाते हैं। सबसे पहले इसमें पीवीसी इसके अंदर कवर है, इस कवर को यहाँ पे इस तरह से रिमूव कर लेंगे, यानी प्लास्टिक जो है इसको हटा देंगे। पैक करके आया हुआ है तो यहाँ पे हटा दिए। हटाने के बाद अब इसको हम मशीन स्क्रू लिए हैं जो अभी हम आपको दिखाए हैं वहीं, और यहाँ पे इसके अंदर डाल रहे हैं जो होल है उसके अंदर, और यहाँ पे हम कस ले रहे हैं। ध्यान रहे दो स्क्रू भी रहता है, तीन भी रहता है, चार भी रहता है। तो आपका ट्रैक पट्टी में कितना होल है उसके हिसाब से स्क्रू को कस लीजिए। अगर दो मीटर का है, चार है तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जैसे इसमें तीन है, अब चार रहे तो ज़्यादा बेटर, क्योंकि उतना मजबूती ज़्यादा आएगा। ऐसा नहीं है कि तीन से ये टूट जाएगा, गिर जाएगा, ऐसा भी नहीं है। और प्रॉपर तरह से जो है स्क्रू ड्राइवर से, Plier से पकड़ करके नट बोल्ट को टाइट कर लीजिएगा। यहाँ पे Plier की ज़रूरत हमें नहीं पड़ रही है क्योंकि टाइट फुल हो जा रहा है। अब यहाँ पे हमने लगा लिया है ट्रैक पट्टी को। चलिए हम थोड़ा नज़दीक से आपको दिखा रहे हैं। कुछ इस तरह से हमारा ये फिट हो गया है इसके अंदर। अगर ट्रे के ऊपर देखेंगे तो हमारा नट और वाशर दिखाई देगा। जैसे यहाँ पे देखेंगे तो इस तरह से यहाँ पे हमने एक नट बोल्ट से इसको फिट कर लिया है। तो इस तरह से हमारा यहाँ पे ट्रैक पट्टी लग गया। अब इसके अंदर हमें लाइट लगाना है, तो चलिए हम लाइट भी आपको लगा करके यहाँ पे दिखा देते हैं। जिस तरह से नीचे हमने लॉक को दिखाया है, दो लॉक होता है, एक हमारा लॉक होता है track light नहीं गिरे और एक लॉक होता है जिससे इसमें पावर मिल जाए। तो दोनों को प्रॉपर तरह से देख करके इसके अंदर लगाएंगे और लॉक कर लेंगे। और यहाँ पे एक ये हमारा लॉक हो गया। एडजस्ट कर लेंगे, जिधर आपको घुमाना है आप घुमा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरह से दूसरा हम यहाँ पे लगा रहे हैं, आपका चार, पाँच, दस, बीस, पचास जितना हो सबको लगा सकते हैं। कहीं पे भी अगर आपको track light लगाना है तो इसी तरह से लगाना होता है। यहाँ पे ट्रे में इसका ट्रैक पट्टी है, आपका दीवार, सेलिंग, पीवीसी या आपका प्लाई बोर्ड पे भी लग सकता है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इस।